Dear students, my dear students, मैं आज आप सभी के सामने एक ऐसी बात रखने जा रहा हूं my dear, जो सुन के हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को लगेगा कि सर कुछ अजीब बातें कर रहे हैं, लेकिन ये एक अजीब बात नहीं है my dear, ये एकदम परफेक्ट और एकदम करेक्ट बात और एक पूरी तरह से एनालिसिस की हुई बात है my dear. तो ये सब बातें मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आपने थंबनेल में देखा ही होगा कि आज मैं आप सभी को क्या बताने जा रहा हूँ my dear. जी हाँ, आज हम लोग पढ़ेंगे my dear और जानेंगे, समझेंगे क्या कि ये जो हमारा साइंस है my dear, हमारा जो साइंस है, ये साइंस यानी साइंस में खास करके अपनी बात करेंगे सब्जेक्ट की, PHYSICS की, वो PHYSICS हमारा किस तरीके से, किस तरीके से my dear ये अपने भगवान के साथ संबंध रखता है, यानी कि भौतिकी का, PHYSICS का god के साथ क्या रिलेशन है, ये आज हम लोग जानने वाले एक बिल्कुल नई तरीके की चीज़ है जिसको आप आज सीखेंगे, जानेंगे my dear. हो सकता है इस पे बहुत सारे रिसर्चर रिसर्च कर रहे हों और जान भी रहे हों, लेकिन ये मेरी खुद की पर्सनल थिंकिंग है my dear, जो मैं अब आपके सामने रखने जा रहा हूँ। ध्यान से समझिए। हम लोग देखिए, अगर हम लोग अपने साइंस की अकॉर्डिंग बात करें my dear, तो साइंस में अगर हम अपने PHYSICS की बात करते हैं तो PHYSICS जो होता है वो स्टडी होता है किसका, nature का। आप जरा बड़े ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। किसका स्टडी है PHYSICS हमारा? nature का। nature यानी कि प्रकृति के बारे में। हम लोग प्रकृति में जो भी चीज़ें होती हैं, जो भी घटनाएं होती हैं और उसका क्या कारण होते हैं, उस सब का स्टडी हम लोग किसके अंदर करते हैं, PHYSICS के अंदर करते हैं। और ये जो nature में जितनी भी घटनाएं होती हैं, जब हम PHYSICS पढ़ते हैं तो आपको इस बात का एनालिसिस होगा कि कहीं ना कहीं हमारे PHYSICS का मैक्सिमम, या यूं कहें, मैं तो ये कहता हूं कि परसेंटेज 100% ऐसा टॉपिक है जो सब का सब एक ही चीज को रिलेट करता है, एक ही चीज से संबंध रखता है, और वो होता है ENERGY. किस चीज से रिलेटेड है my dear? ENERGY से। मैं आपको बोर्ड पे सब कुछ समझाते हुए ये बातें, मतलब मैं कैसे आप रिलेट कर पाएंगे ये चीज आप जरा देखेंगे। PHYSICS nature का स्टडी है और nature में जो भी चीजें होती हैं वो सब कुछ एक ENERGY से रिलेटेड होती हैं, यानी ऊर्जा से संबंधित होती हैं। किससे संबंधित होती हैं my dear? ऊर्जा से संबंधित होती हैं। ये वीडियो ना सिर्फ आपके स्टूडेंट सब के लिए, हर किसी के लिए है, हर जनता के लिए है, हर आम इंसान के लिए है जिसे ये बात समझना चाहिए my dear. ENERGY यानी ऊर्जा, तो हमारी सब चीजें जो भी आप साइंस में पढ़ते हैं, मैक्सिमम चीजें कहाँ पे आके रिलेट करती हैं, ऊर्जा से संबंधित होती हैं my dear. यानी कि साइंस के अंदर मैक्सिमम चीजें किससे संबंधित हैं, ऊर्जा से संबंधित हैं।
अब आते हैं, ये तो साइंटिफिक बातें हो गई, अब थोड़ी धार्मिक बातें कर लेते हैं, धर्म से जुड़ी हुई बातें करते हैं। अब बात करते हैं भगवान की बात करते हैं। तो भगवान, हम लोग क्या मानते हैं कि हम लोग जो भी हैं सब किसी को किसी ने बांध के रखा हुआ है। और कौन बांध के रखा हुआ है, हम लोग को किसने बनाया है? बोला हम लोग धर्म के हिसाब से भी बात कर रहे हैं, तो बोला सर भगवान ने बनाया हुआ है, god ने, जो भी ईश्वर अल्लाह है, सबने उन्होंने बनाया हुआ है हमें, ये हम मानते हैं। और कहीं ना कहीं हम सभी के दुख सुख का सबका कारण वही है, वही डिसाइड करते हैं, ये सब कुछ है आम जनता या हम लोग मान लेते हैं ये सब चीज़ें my dear, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं हमारा धर्म भी ये एक बात को संबंधित करता है कि भगवान भी क्या है, ऊर्जा ही है। एक भगवान क्या है, energy ही है। भगवान क्या है my dear, ऊर्जा ही है। तो साइंस और भगवान यानी कि धर्म को, अगर साइंस को धर्म से जोड़ा जाए, जबकि आज तक my dear ऐसा होता नहीं है, जोड़ साइंस को अगर हम धर्म के साथ रिलेट करें, बहुत लोग ये बात कहते हैं कि कहीं ना कहीं जो हिंदू धर्म होता है वो कुछ शायद ज़्यादा साइंटिफिक टर्म पे होता है, पहले के लोग थे तो कहीं ना कहीं वो बहुत सारे रिसर्च ऐसे करके बैठे हुए थे जो आज नहीं हो पा रहा है। तो कहीं ना कहीं मुझे भी ऐसा लगता है कि वो सब चीज़ें कहीं ना कहीं सही थी। तो साइंस भी कहीं ना कहीं god, god की ही खोज कर रहा है, उसी की चर्चा कर रहा है। तो अगर god भगवान एक ऊर्जा है, जैसे यहाँ पे nature में हर एक चीज ऊर्जा ही है, ऊर्जा ही सबको बांध के रखता है, उसी तरीके से हम सभी को बांधने वाला भी कहीं ना कहीं एक है जो सबको बांध के रखा हुआ है, और उसी energy के सोर्स को हम लोग god भगवान बोलते हैं। इसका एक प्रत्यक्ष एग्जाम्पल, डायरेक्ट एग्जाम्पल मैं आपके सामने रख रहा हूं, वो है सूर्य, सन। सूर्य को हम लोग भगवान मानते हैं, मानते हैं, और सूर्य देखिए कितना ज़्यादा energy का सोर्स है और हम सभी के लिए अवेलेबल। अगर सन से हमें रोशनी इतनी नहीं मिलती, इतनी सारी energy नहीं प्राप्त होती, तो शायद इस nature में हमारी धरती पे कुछ भी संभव नहीं हो पाता my dear. तो हमारा भगवान जो है वो भी एक ऊर्जा के स्रोत हैं, और PHYSICS यानी कि PHYSICS भी किससे संबंधित है, ऊर्जा से ही संबंधित है। यानी कि आप ऐसे समझ लीजिए कि जो PHYSICS में जो लॉज हम लोग पढ़ते हैं, यानी कि इस प्रकृति में जो घटनाएं घटित होती हैं उसका जो क्या कारण रहे होंगे, ये जो हम लोग साइंटिफिक तरीके से पढ़ते हैं, कहीं ये अगर धर्म के हिसाब से अगर देखा जाए, भगवान के हिसाब से देखा जाए, तो भगवान ने जो लॉ कानून बनाए हुए हैं हम सभी के लिए, वही चीज़ की स्टडी ये PHYSICS भी कर रहा है my dear. ये साइंस हमारा उन्हीं सब घटनाओं की स्टडी कर रहा है जो घटनाएं जिनके कारण भगवान ने बना के ऑलरेडी रखे हुए हैं। इसलिए मेरे हिसाब से, ये मेरी पर्सनल थिंकिंग है, हो सकता है ये मैं गलत भी हूँ, लेकिन कुछ लोग इस बात को शायद समझ पाएंगे जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ।
कहीं ना कहीं अगर PHYSICS हमारा ऊर्जा से संबंधित है और भगवान भी ऊर्जा ही है, तो ये दोनों ऊर्जाएं आपस में कोई अलग-अलग नहीं है, एक ही ऊर्जा है। और एक ही ऊर्जा हम लोग खोज रहे हैं धर्म से भी, और वही ऊर्जा खोज रहे हैं किससे, साइंस से ही माय डियर। दोनों ही ऊर्जा की उत्पत्ति कर रहे हैं, ऊर्जा के बारे में बल्कि सोच रहे हैं, उसके बारे में और जानने की। आप देखते भी होंगे कि हमारे पास भी क्या है, हमारी बॉडी क्या है। आप देखेंगे हम जिंदा हैं अगर, तो हमारे शरीर में क्या है, energy ही है वो माय डियर। अगर energy जिस दिन हमारी बॉडी से खत्म हो गया उस दिन इंसान खत्म हो जाता है, खत्म हो जाता है। ये energy ही है सब कुछ। आत्मा जो हम लोग बात करते हैं वो भी क्या है, एज energy है, ऊर्जा ही है माय डियर। तो ये ऊर्जा जो साइंस बातें करती है वही ऊर्जा भगवान की बातें करते हैं। तो ये दोनों चीजें एक ही हैं, इस बात को समझना पड़ेगा माय डियर। तो ये एक ऐसी चीज थी मैं जो आपको बहुत छोटी सी बात है मेरे हिसाब से, एक बहुत छोटा सा संबंध है जो कोई भी सीधे सीधे समझ सकता था, पर अभी तक मुझे नहीं लगता कि इस तरह की बातें कहीं पे की गई हैं माय डियर। पर मैं इस तरह की बातें कर रहा हूं, आशा करता हूं थोड़ा बहुत आप इस बात को संबंधित करके देख पाएंगे कि हम लोग PHYSICS में जितने सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे हर जगह energy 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 आएगा। यानी इस nature में, प्रकृति में ही ऊर्जा है और ऊर्जा भगवान भी एक ऊर्जा के स्रोत ही हम लोग ये मानते हैं। और साइंस भी कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इस चीज़ को अब मानेगा कि भाई कहीं ना कहीं जो भगवान है वो energy ही है और उसी energy के बारे में हम लोग खुद डिस्कस कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं, जानने की कोशिश करते हैं माय डियर। तो आशा करता हूं आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा माय डियर, और अपने दोस्तों तक, अपने लोगों तक आप जरूर ये बातें पहुंचाएंगे। ठीक है माय डियर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।